Hello Friends, Welcome to my YouTube channel आज हम चेखिए दूस्तो कि कैसे हम अपने विंडो में से किसी भी ड्राइव को दूस्तो हम डिलीट कर सकते हैं ओके Ohh friends तो चलिए दूस्तो जली से वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहली दूस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपके computer में दुस्तों आपको यहां पर देखे कर दिस PC तो यहां पर करेंगे right click और यहां से जाएंगे management और यहां से जाएंगे storage और यहां से जाएंगे disk management ओके fans आप देखें दुस्तों कि यहां पर आपको सो रही है C drive, E drive, F drive and L drive ओके fans जो कि हमें दुस्तों अपनी पहली वाली वीडियो में बनानी सीखी थी अगर दुस्तों आपको नहीं आता है कि आखिर हम अपने window में new drive को कैसे बना सकते हैं तो उसकी link दूस्तों मैंने description box में दे रखिये आप चाहें तो वहां से जाके देख सकते हैं ओके fans आप दुस्तों इन चारों में से कोई भी एक drive कर लिएगा select जिस drive को दूस्तों आपको delete करना है तो हमें दूस्तों delete करना है आप पे L drive को तो इसे कर लेते हैं हम select और यहां पर करेंगे right click और यहां से कर आप देख रहे हैं कि यहां से हमारी drive delete हो गई है okay fans अभी दूस्तों इस वाली drive completely delete नहीं हुई है तो उसके लिए दूस्तों आप करेंगे कोई इसी भी drive को select जिस भी drive में दूस्तों आपको इस वाली volume को करना है merge तो हमें दूस्तों इसका volume करना है merge तो इसे कर लेते हैं हम select तो यहां पर करते हैं right click और यहां पर दूस्तों आपको दिख रहा है extend volume का एक option तो इसे कर लेता है यहां से select और यहां से कर देते हैं next फिर से next फिर से finish Okay Fence तो आप देख रहें कि यहां पर f-drive का जो volume था वो जो तो in ःक्रीज होचए合 चुका हे ओके फेंड्स तो दुस्तो आज की वीडियो मस इत्वा है था अगर यह दुस्तो आपको वीडियो पसान लाई हो तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और सिया करें and have a nice day